हे एवरीबॉडी, मैं हूं प्रिया और आप देख रहे हैं फिनोलॉजी लीगल। आज की इस वीडियो में हम कुछ कंफ्यूजन्स क्लियर करने वाले हैं। कैसे कंफ्यूजन्स? यही कि bill, act, ordinance, rules, regulations, इन सब में क्या डिफरेंस होता है। अब सुनने में ये सारे टर्म्स एक जैसे लगते हैं पर है नहीं, और अच्छी बात यह है कि इनके बीच में डिफरेंस समझना बहुत सिंपल है। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। और हाँ, आज की इस टॉपिक में बहुत सारे इंटरेस्टिंग डिटेल्स भी होने वाली हैं। तो सबसे पहले आपको ये समझना है कि इंडिया को कौन गवर्न करता है। सेंट्रल गवर्नमेंट, जिसे हम यूनियन गवर्नमेंट भी कहते हैं। अब जैसे हमारी बॉडी को प्रॉपरली फंक्शन करने के लिए डिफरेंट ऑर्गन्स की ज़रूरत पड़ती है, उसी तरह गवर्नमेंट के भी तीन ऑर्गन्स होते हैं, लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी। लेजिस्लेटिव का काम होता है लॉज बनाना, वहीं एग्जीक्यूटिव का काम होता है इन लॉज को इम्प्लीमेंट करना, वहीं जुडिशरी का काम होता है इन लॉज को इंटरप्रेट करना, जजमेंट्स देना और पीस और ऑर्डर मेंटेन करना। तो लेजिस्लेटिव, जिसे हम इंडियन पार्लियामेंट भी कहते हैं, इसमें कौन-कौन आते हैं? प्रेसिडेंट, लोकसभा जिसे हम हाउस ऑफ पीपल या लोअर हाउस भी कहते हैं, और राज्यसभा जिसे हम काउंसिल ऑफ स्टेट्स या अपर हाउस भी कहते हैं। वहीं एग्जीक्यूटिव में कौन-कौन आते हैं? President, vice president, prime minister और उनके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। एग्जीक्यूटिव का काम होता है देश को एडमिनिस्टर करना, उसकी गवर्नेंस को देखना। वहीं जुडिशरी में आते हैं सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और सबॉर्डिनेट कोर्ट्स। चलिए अब मेन डिस्कशन पर आते हैं। मानिए कि देश में एक नया लॉ बनाना है, तो ये पूरा प्रोसीजर स्टार्ट कैसे होगा? एक ड्राफ्ट या फिर पॉलिसी से। तो एक ड्राफ्ट बनाया जाएगा जो कि एक स्टार्टिंग पॉइंट होता है, जिसमें इस नए लॉ के लिए ऑब्जेक्टिव दिया होता है, कुछ गाइडलाइंस दिए गए होते हैं। अब इस ड्राफ्ट को पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस के सामने प्रेजेंट किया जाता है, जहां पर इसके ऊपर खुलकर डिस्कशन होता है और इस पर वोटिंग की जाती है। तो जैसे ही एक ड्राफ्ट को पार्लियामेंट के सामने प्रेजेंट किया जाता है, ये बन जाता है बिल। अब अगर पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस से ये बिल पास हो जाता है, प्लस प्रेसिडेंट भी इसे अपनी सहमति दे देते हैं, अपनी एसेंट दे देते हैं, तो ये बिल प्रमोट होकर बन जाता है एक एक्ट। तो ये होता है पूरा एक नॉर्मल लेजिस्लेटिव प्रोसीजर, जिसमें स्टार्टिंग पॉइंट होता है एक ड्राफ्ट या फिर पॉलिसी, उसके बाद ये बनता है बिल और फाइनली ये बनता है एक एक्ट। तो ये डिफरेंस होता है बिल और एक्ट के बीच में, और ये होता है एक नॉर्मल लेजिस्लेटिव प्रोसीजर। चलिए अब जानते हैं कि Ordinance क्या होता है। अब ये Ordinance क्या होता है ये समझने से पहले हम ये समझते हैं कि पार्लियामेंट फंक्शन कैसे करती है। तो आप मुझे ये बताइए कि क्या हमारा पार्लियामेंट, मतलब हमारी लोकसभा और राज्यसभा, क्या ये साल भर काम करती है? नहीं, एक्चुअली कहीं लिखा नहीं गया है कि पार्लियामेंट को कब कब सेशंस लेने हैं, कब कब लॉ लाने हैं, पर ट्रेडिशनली Parliament के तीन सेशंस होते हैं। तो पहला होता है बजट सेशन, जो एंड ऑफ जनवरी से लेकर मई तक चलता है। दूसरा होता है मॉनसून सेशन, जो जुलाई से अगस्त तक चलता है। और तीसरा होता है विंटर सेशन, जो नवंबर से दिसंबर तक चलता है। जरूरत पड़ने पर इन सेशंस को आगे पीछे भी किया जा सकता है। बस एक नॉर्मल रूल है कि किन्हीं भी दो सेशंस के बीच में छह महीने से ज्यादा का गैप नहीं हो सकता। तो इंडिया में जितने भी लॉज पास होते हैं, वो ड्राफ्ट, Bill और Act बनने का जो प्रोसीजर है, जो नॉर्मल लेजिस्लेटिव प्रोसीजर है, वो इन सेशंस के दौरान प्रैक्टिस किया जाता है। पर जब Parliament सेशन में नहीं होती और किसी इमरजेंसी की वजह से अर्जेंटली कोई Law पास करना हो, तब क्या करेंगे? तब हम मदद लेते हैं Ordinance की प्रोसेस की। तो जब भी Parliament सेशन में नहीं होती है, उस पीरियड को हम रिसेस कहते हैं। और उस वक्त कोई अर्जेंट सिचुएशन आ जाती है जब Law पास करना होता है, तब सेंट्रल लेवल पर प्रेसिडेंट के पास, वहीं स्टेट लेवल्स के पास, गवर्नर्स के पास भी लॉ मेकिंग पावर्स होती है। देखिए, इससे पहले जो हमने पावर देखी थी जिसमें लेजिस्लेचर Law पास करता है, वो एक नॉर्मल लेजिस्लेटिव प्रोसीजर है। पर यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर एग्जीक्यूटिव Law पास कर रहे हैं। इसलिए ज़रूरी है कि ये पावर तभी यूज़ हो जब Parliament सेशन में ना हो और दूसरा बहुत इमरजेंसी सिचुएशन आ गई है। तो एक Act और Ordinance में ऑलमोस्ट सारी चीज़ें सेम होती है। जैसे कि एक Act लोगों पे अप्लाई होता है, वैसे ही Ordinance भी लोगों पे अप्लाई होता है। जो चीज़ों का ध्यान Act को रखना होता है कि बाकी लॉज वॉयलेट ना हो, सारे प्रिंसिपल्स का ध्यान रखना हो, वो सारी चीज़ें Ordinance को भी ध्यान में रखनी होती है। मेन डिफरेंस, और ये ध्यान रखिए कि एक Ordinance की वैलिडिटी होती है 6 मंथ्स प्लस 6 वीक्स। अब ये दो डिफरेंट टाइमलाइन क्यों, इसे समझते हैं। तो सबसे पहले है 6 मंथ्स। देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया कि Parliament के जो दो सेशंस होते हैं उनके बीच का डिफरेंस कितना हो सकता है, मैक्सिमम 6 मंथ्स। और आप Ordinance कब लाते हो, जब Parliament सेशन में नहीं होता। तो 6 महीने के अंदर ही अंदर नेक्स्ट सेशन होने वाला है। तो ये ज़रूरी है कि जैसे ही Parliament का नेक्स्ट सेशन हो वैसे ही Ordinance Parliament के सामने प्रेजेंट किया जाए, जहां पर उसके ऊपर डिस्कशन और वोटिंग होती है। तो इसलिए पहला लिमिट है 6 मंथ्स का। अब बात करते हैं 6 वीक्स की। तो जैसे ही Parliament सेशन में आ गया, उस Ordinance को उसके सामने प्रेजेंट किया गया। अब 6 हफ्तों के अंदर, 6 वीक्स के अंदर Parliament को इस Ordinance पर डिसीजन बनाना होता है कि क्या वो इस Ordinance को पास कर रहे हैं या फिर उसे निरस्त करना चाहते हैं। अगर इस Ordinance को दोनों हाउसेस पास कर देते हैं तो ये Ordinance भी Act बन जाता है, एक Act के जैसे अप्लाई होने लगता है। पर अगर 6 हफ्तों के अंदर Parliament इसे पास नहीं करती है तो ऑटोमेटिकली Ordinance निरस्त हो जाता है। तो Ordinance की वैलिडिटी सिर्फ 6 मंथ्स और 6 वीक्स की होती है। जैसे ही Parliament सेशन में आए, Ordinance को प्रेजेंट करना होता है। प्रेजेंट करने के 6 हफ्तों के अंदर Parliament को उसे पास करना होता है और अगर ये पास हो गया तो ये Act बन जाता है, अगर ये पास नहीं हुआ तो ये ऑटोमेटिकली निरस्त हो जाता है। चलिए अब समझते हैं कि Rules और Regulations क्या होते हैं। तो इस वीडियो के स्टार्टिंग में हमने जाना था कि गवर्नमेंट के 3 ऑर्गन्स होते हैं। एक होता है लेजिस्लेटिव, जिसका काम क्या होता है, लॉज बनाने का। वहीं दूसरा होता है एग्जीक्यूटिव, जिसका काम क्या होता है, इन लॉज को इंप्लीमेंट करने का। तो लेजिस्लेटिव मतलब Parliament क्या करती है, Act बनाती है। वहीं इस Act को इंप्लीमेंट कैसे किया जाएगा, लोगों पे अप्लाई कैसे किया जाएगा, उसके लिए एग्जीक्यूटिव इसके लिए Rules बनाती है। तो अगर सेंट्रल लेवल पे, मतलब अगर Parliament कोई Act बना रही है तो उसके लिए Rules कौन बनाएगा? सेंट्रल गवर्नमेंट। वहीं अगर स्टेट लेवल पे स्टेट गवर्नमेंट अगर कोई Act बना रही है तो उसके लिए Rules कौन बनाएगा? स्टेट गवर्नमेंट। तो Act के अंदर होते हैं Rules, और Rules बताते हैं कि किसी भी Act को इंप्लीमेंट कैसे किया जाएगा। अब बात करते हैं Regulations के बारे में। तो ध्यान से सुनिएगा, ये हमारा लास्ट डिफरेंस है। तो Rules के अंदर होते हैं Regulations. ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि हर Act के Rules हो या फिर हर Act के लिए Regulations हो, ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। पर इंडिया में ऐसी कुछ इंडिपेंडेंट अथॉरिटीज़ है, कुछ स्टैट्यूटरी बॉडीज़ है जो Act को कैसे इंप्लीमेंट करेगा वो उनके हाथ में होता है। For example Reserve Bank of India या फिर Securities and Exchange Board, SEBI को ले लीजिए, या फिर Competition Commission, Press Council of India. ये कुछ ऐसी इंडिपेंडेंट अथॉरिटीज़ है, कुछ स्टैट्यूटरी बॉडीज़ है जो Act कैसे इंप्लीमेंट होगा वो उनके हाथ में होता है। अब ये बॉडीज खुद कैसे फंक्शन करेगी, अपने आप को कैसे रेगुलेट करेगी, उनके क्या स्टैंडर्ड्स होंगे, तो खुद के लिए वो Regulations बनाती है। तो लेजिस्लेटिव का काम होता है Act बनाने का, Law बनाने का। इस Act को कैसे इंप्लीमेंट करेंगे उसके लिए Rules होते हैं। अब अगर कोई बॉडी है जो इस Law को इंप्लीमेंट करी है तो वो खुद कैसे फंक्शन करेगी, कैसे रेगुलेट करेगी, उसके लिए Regulations होते हैं। तो चलिए क्विक रिकैप कर लेते हैं ताकि आपसे कुछ मिस ना हो। तो Law बनाने का पूरा प्रोसीजर स्टार्ट होता है ड्राफ्ट से। ये होता है एक स्टार्टिंग पॉइंट। जैसे ये ड्राफ्ट Parliament के सामने प्रेजेंट किया जाता है, ये बन जाता है Bill. अब अगर इस Bill को Parliament के दोनों हाउसेस पास कर देते हैं, प्लस प्रेसिडेंट भी अगर इसे अपना असेंट दे देते हैं, तो ये Bill बन जाता है Act. अगर Parliament सेशन में ना हो और अगर कोई इमरजेंसी सिचुएशन आ जाती है, तब Law Ordinance के थ्रू बनाया जाता है। पर छह महीने के अंदर इस Ordinance को Parliament में प्रेजेंट करना होता है और Parliament के प्रेजेंट करने के छह हफ्ते के अंदर इसे पास करना होता है। अगर ये Ordinance पास हो जाता है तो ये एक Act बन जाता है। अगर ये छह हफ्ते के अंदर पास नहीं होता तो ये निरस्त हो जाता है। अब इन Act को इंप्लीमेंट कैसे किया जाएगा, इसके लिए Rules बनाए जाते हैं। इसके साथ ही कुछ एक्ट्स ऐसे होते हैं जिनके अंदर इंडिपेंडेंट बॉडीज बनाई जाती है। तो ये बॉडीज अपने आप को रेगुलेट कैसे करेगी, फंक्शन कैसे करेगी, इसके लिए Regulations बनाए जाते हैं। तो ये था आज का वीडियो जिसमें हमने इन सारे टर्म्स में क्या डिफरेंस है ये जाना। I hope अब आपको ये सारे टर्म्स बहुत अच्छे से क्लियर हो गए हों। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया हो और अगर आपको कुछ नया सीखने को मिला हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। प्लस ऐसे और इंटरैक्टिव कंटेंट के लिए आप मुझे मेरे Instagram पेज फिनोलॉजी लीगल पर भी फॉलो कर सकते हैं, जहां हम ऐसे ही पोस्ट और क्विजेस करवाते रहते हैं। That's it for now. See you in the next class. Bye bye.